हालो फ्रेंड्स, खानाखिलान.com में एक बार आपका फिर से स्वागत है, मैं शालुनिय। दोस्तों, आज मेरे खन में पूजा है, तो मैंने सुचा क्यों ने भगवान का भोग लगाने के लिए कुछ चान्दी की बरतन निकाल लो, मैंने निकाला और देखिए इनकी क्या हालत है, ये कितने पीले और गंदे हैं, अब समझ में नहीं आरा क्या करूँ, ऐसा ही होता है आपके साथ भी, जब आप किसी खास मौके के लिए ये पूजा पाट के लिए चान्दी की बरतनों का यूज करना चाहते हैं, और वो देखने में इतने गंदे होते हैं, तो समझ नहीं आता कि आप क्या करें, तो आज मैं आपके लिए कैसी ट्रेक लेकर आई हूँ, जिसमे मैं आप सिर्फ पांच मिनट में अपने इचान्दी के गंदे पुराने बरतन चम चमा सकते हैं, तो चलिए बिना देरी किये शुरू करते हैं, चैनल पर नहीं है, तो जल्दी ते सब्सक्राइब कर लीजे, और बेल आइकन को भी प्रेस करते हैं, चलिए शुरू करते हैं, अब यहां मैंने गैस पर बरतन लग दिया है, बरतन में डाला है पानी, पानी हम इतना रखेंगे जितने कि हमारे इसमें धोने वाले बरतन डूप सके, अब इस पानी में डालेंगे हम दो बड़े चमाच मित्छा सोडा यानि कि खाने सोडा इसको मेक्स कर देंगे, और में दोने हैं अब तरब को थोड़ा सा दूबो देंगे थोड़ा सो इसमों और पाइन डाल देते हैं आप नगा पानी कि दूने स्पून भी डाल देते हैं और अब इसे तीन से चार मिड़ तक हम किवल इसको उबलने देंगे अच्छे से जादा समान बीस में लगता और बहुत जादा मेहनत बीस में लेगी और यह फटा फट चमक कर तयार हो जाएंगे तीन मिनिट हो गए है और हमारे बर्तल काफी अच्छी से उबल गए है अब मैं यहाँ पर गैस आफ कर रही हूं और अब एक ही करके सारे बर्तलों को हम बहार निकाल लेंगे अब एक स्कॉच ब्राइट लेंगे अब इसमें डालेंगे बर्तन साफ करने वाला वेम या प्रिल कुछ भी डाल सकते हैं जिसे बर्तन साफ करते हैं और अब इसको अच्छी से रगलकर माज देंगे इस तरह से देखिए साबुन की जाग देखिए आप कितने काले हो गए है यह देखिए कितना काला निकल रहा है इसमें से अच्छे से हमने इसको साबुन से माज लिया है अब इसको साफ पानी से धो लेते हैं यह आब इनको पानी में धोते हैं साफ पानी में जब तक साबून ने निकल जाता तब तक इनको अच्छे से दोलीजे अब इसका पानी एक बार और चेंज करेंगे अब इसको फिर से अच्छे पानी में धोलीजे और अब देखिए इनकी शकल देखिए कैसे चमक रहे हमारे वही पुराने गंदे पीले चांदी के बरतन सिर्फ पांच मिनिट में ना बहुत ज़्यादा समान लगा ना बहुत ज़्यादा मेहनत लगी और देखिए यह देखिए दूसरी हमारी बोल भी देखिए कितनी बढ़िया चमचमा रही है पीछी से भी देखिए सारे दाग धब्बे इसके गायव हो गए है और हमारी दोव स्पून भी है यह देखिए कैसे चमक रही है लग रही ने बिलकुल नहीं जैसे और इसी तरह से अपने शारे बरतल जो भी हमारे पास होते हैं यह हम दिवाली पर यूज करते हैं आप इस तरह से उल को फटा फट चमका सकते हैं और सिर्फ पांच मिनिट में बिना मैनत और बिना समान के तो देखां आपने कैसी जट पठ हमारे सिर्फ पांच मिनिट में हमारे चांदी के बरतन चमक उठे आप जरूर ट्राई कीजेगा और अपने कमेंट्स मेरे साथ शेयर जरूर कीजेगा आप मेरे चैनल को ऐसे ही फॉलो करते देएगा ऐसे ही बड़िया बड़िया टिप्स एंड ट्रिक्स में आपके लिए लाती रहोगी आप हम मिलेंगे अपने नए वीडियो के साथ अब तक